एक बार पुनः कक्षा नवमी के विद्यार्थियों का स्वागत है, अभिनंदन है Saint Angels Public School की ऑनलाइन कक्षा में, जिसमें हम पढ़ रहे हैं कक्षा नाइन्थ का हिंदी व्याकरण का टॉपिक ALANKAR. उसमें हमने आज पिछले वीडियो में पढ़ा उत्प्रेक्षा ALANKAR. उत्प्रेक्षा ALANKAR वहाँ होता है जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना होती है या कल्पना की जाती है। इन, इसके जो वाचक शब्द हैं मानो, मनु, जानो, जनहु, जानहु आदि वाचक शब्दों का इनमें प्रयोग किया जाता है। तो हम एक उदाहरण पढ़ रहे थे, पिछले वीडियो में हमने इसकी डेफिनेशन पढ़ी थी, अब हम पढ़ेंगे उदाहरण। देखिए, उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उसका लगा, मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगा। तो ये मानो जो है ये वाचक शब्द यहाँ आ रहा है, पहली तो पहचान यही हो गई, ट्रिक हो गई इसकी एक, मानो, मनु, जानो, जनहु, ज्यो आदि से हम पहचान सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियों में उत्प्रेक्षा ALANKAR है। दूसरी बात यह है कि देखिए यहाँ पर उस काल मारे क्रोध के, मतलब क्रोध के कारण इस इतना क्रोध आ गया जब अर्जुन को पता चला कि उसके पुत्र अभिमन्यु को जो है चक्रव्यूह में फंसा कर मार दिया गया है कौरवों के द्वारा, तो उस उस क्रोध के कारण उनका जब अर्जुन का जो है वो तन जो है, तन माने शरीर, शरीर जो है वो कांपने लगा। इस तरह से कांपने लगा। देखिए शरीर जो है वो दो तरह दो तरह से ही कांपता है, या तो ठंड में शरीर कांपता है, या डर में कांपता है, या फिर क्रोध में कांपता है। अत्यधिक क्रोध से शरीर कांपने लगता है। और वो कैसे कांपने लगा, देखिए ऐसे कांपने लगा जैसे जो है जो सागर है, माँ उसको देख करके इस तरह की कल्पना की गई कि जो सागर है वह सो रहा हो और जब वहाँ पर तेज़ हवा चलती है या तेज़ तूफान आ जाता है तो सागर में तेज़ लहरें उठने लगती हैं। तो उस दशा में ऐसा लगता है कि जैसे सागर सो रहा था और, और अब वह जागा है। तो तो अर्जुन के क्रोध को देख करके वहाँ यहाँ जो है संभावना एक जताई जा, जताई जा रही है कि तेज़ हवा जब चलती है तब सागर पर तेज़ लहरें उठने लगती हैं। तो उस क्रोध को देख करके ऐसी ऐसी कल्पना की जा रही है, ऐसी संभावना जताई जा रही है जैसे कोई सागर शांत हो और उसमें तेज़ हवा से, तूफान से जो है उसकी लहरें उठ गई हों, उसमें एक तरह से सुनामी सी आ गई हो और तेज़ शोर भी उसमें हो रहा हो और जो है लहरें भी उठ रही हों। तो उनके क्रोध को देख करके, तो उसके क्रोध की जो है यहाँ पर आ, हम सोते हुए सागर से उसकी जो है कल्पना की गई है, एक तरह से संभावना की गई है कि उसका जो क्रोध है वो ऐसे लग रहा था। अर्जुन का जो क्रोध है वो इस इस प्रकार जागा, इतना क्रोध उनको आ गया कि जैसे सोता हुआ सागर जाग गया हो। तो यहाँ पर देखिए संभावनाएं जताई जा रही है, तो यहाँ पर जो है प्रस्तुत पंक्तियों में उत्प्रेक्षा ALANKAR है। तो इसका स्पष्टीकरण आप देखेंगे।
यहाँ क्रोध के कारण तन का कांपना ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा हो, जबकि ऐसा कुछ हो नहीं सकता। लेकिन यहाँ केवल संभावना की गई है, उन उसके इतने अत्यधिक क्रोध को देख करके संभावना जताई गई है, एक कल्पना की गई है कि उसके क्रोध जो है, उसका क्रोध ऐसा लग रहा था जैसे मानो जो है तेज़ वायु से, तेज़ हवा से या तूफान से जो है सागर में लहरें उठने लगती हों। तो इस तरह से प्रस्तुत पंक्तियों में जो है वो उत्प्रेक्षा ALANKAR है, क्योंकि यहाँ संभावना जताई गई है, एक तरह से कल्पना की गई है। दूसरा उदाहरण आप देखेंगे, देखिए, कहती हुई उत्तरा के नेत्र। उत्तरा कौन थी आप लोगों को पता होगा, मैंने पहले भी आपको बताया था, उत्तरा जो है वो अभिमन्यु की पत्नी थी। कहती हुई उत्तरा के नेत्र जल से यूं भर गए, हिम के कणों से पूर्ण मानो हो गए पंकज नए। जो है कहती हुई उत्तरा के नेत्र, अब देखिए यहाँ उत्तरा के नेत्र जल से भर गए, यानी कि जो है वो आंसुओं से अश्रुपूर्ण हो गए, उनके जो नेत्र हैं उत्तरा के वो अश्रुपूर्ण हो गए अभिमन्यु की मृत्यु के पश्चात। तो आगे देखिए, और कैसे उसके नेत्र कैसे लग रहे थे, किस तरह से हो गए थे, ऐसी कल्पना की गई है, एक संभावना की गई है कवि के द्वारा कि हिम के कणों से, हिम माने बर्फ, बर्फ के कणों से पूर्ण मानो, मानो देखिए मानो शब्द भी इसमें आ रहा है, वाचक शब्द है, तो वाचक शब्द जो है आ रहा है इसमें, मानो, मानो शब्द है, मानो हो गए पंकज नए, पंकज जो है कमल को कहते हैं। तो इस तरह से जिस तरह से पंकज पर जो है कमल के मतलब उसके जो ओ, आ, नेत्र हैं, उसके अश्रुपूर्ण नेत्र जो हैं, उत्तरा के अश्रुओं से भरे हुए नेत्र हैं, वे हिम के यानी बर्फ के कणों से भरे हुए कमल के समान दिख रहे हैं। तो ये संभावना यहाँ व्यक्त की जा रही है। तो इस तरह से ये उदाहरण मैंने आपको बताया। तो एक और उदाहरण मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा।